रहीम डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है 9th Chemistry के 7 चैप्टर का लेक्चर नंबर हमारा 8 होगा। इससे पहले हम 7 लेक्चर इसके दे चुके हैं अबाउट स्मार्ट सिलेबस के मुताबिक। आज हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोलाइट्स के बारे में, नॉन इलेक्ट्रोलाइट के बारे में, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के बारे में और वीक इलेक्ट्रोलाइट के बारे में। आइए देखते हैं जी इलेक्ट्रोलाइट्स क्या होते हैं जी। इलेक्ट्रोलाइट्स द सब्सटेंसेस, ऐसी अशिया, ऐसे कंपाउंड्स विच कैन कंडक्ट, जो गुजार सकते हैं क्या, इलेक्ट्रिसिटी, जिनमें से बिजली गुजर सकती है, इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो सकता है। किस सिचुएशन में? इन देयर एक्वस सॉल्यूशन, उनके पानी वाले सोल्यूशन से। एक्वस का मतलब होता है पानी, सोल्यूशन मीन सोल्यूशन, यानी ऐसा सोल्यूशन जो पानी के अंदर बनाया गया हो। मिसाल के तौर पर अगर हमने सोडियम क्लोराइड को पानी के अंदर हल कर लिया है, नमकीन पानी बन गया है, तो हम इसको कह सकते हैं ये aqueous solution of sodium chloride. Aqueous form में या मोल्टन स्टेट, उनकी पिघली हुई हालत, यानी उनको इतना हीट करें कि वो सॉलिड जो है, अगर वो सॉलिड फॉर्म में है वो कंपाउंड, वो मेल्ट हो जाए, पिघल जाए, आर कॉल्ड इलेक्ट्रोलाइट्स। यानी ऐसे सब्सटेंसेस जिनकी एक्वस सॉल्यूशन से या उनकी पिघली हुई हालत यानी मोल्टन स्टेट में से इलेक्ट्रिक करंट पास हो जाए, इलेक्ट्रिक करंट जो है कंडक्ट हो जाए, हम कहते हैं दे आर द इलेक्ट्रोलाइट्स। मिसाल के तौर पर किस तरह करंट गुजरने से मुराद ये है, देखें ये सपोज हमारे पास एक बीकर है जी, इस बीकर के अंदर हमने कोई एक्वस सोल्यूशन लिया हुआ है। लेट सपोज हम कहते हैं सोडियम क्लोराइड का एक्वस सोल्यूशन लिया हुआ है। हम क्या करते हैं जी, हमारे पास ये एक बैटरी है, ठीक है जी, बैटरी के दो टर्मिनल होते हैं, एक पॉजिटिव होता है, तो हम जी इसका एक पॉजिटिव सिरा इसके अंदर लगा देते हैं, सपोज इसका ये नोड है। अच्छा, एक जो है हम इधर से एक हमारे पास बल्ब है, सपोज ये एक इलेक्ट्रिक बल्ब है जी। हम क्या करते हैं, बल्ब को दो तारें लगती हैं, नेगेटिव तार इधर से लगा देते हैं इसको, एक पॉजिटिव तार का एक सिरा लाकर इस सोल्यूशन के अंदर डिप कर देते हैं, एक सिरा, एक और तार लेकर उसका सिरा यहाँ से लेकर ये यहाँ जाके इसके साथ जोड़ देते हैं। नतीजे में अगर आपका बल्ब जो है वो रोशन हो जाए तो हम कहते हैं कि इस aqueous solution of sodium chloride में से करंट पास हो गया। मिसाल के तौर पर देखें ना, ये तार जो है यहाँ से आपस में जुड़ी हुई नहीं है, ये जो तार एक आई है इसके हमने यहाँ से काट लिया, दो टुकड़े कर लिए, यानी इसको छील कर एक सिरा इधर डबो दिया, एक बीकर की दूसरी साइड पर डबो दिया, यानी दरमियान में बिजली का वाया नहीं है बल्कि वो सोल्यूशन है। अगर इसमें से करंट पास होके ये बल्ब रोशन हो जाए तो हम कहते हैं ये हमारा इलेक्ट्रोलाइट है। अगर ना पा बल्ब रोशन ना हो हम कहते हैं ये नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, यानी इसमें से करंट पास नहीं हो सकता।
एग्जाम्पल क्या है जी? सोल्यूशन ऑफ साल्ट, यानी जैसे सोडियम क्लोराइड का सोल्यूशन ले लें, एसिड्स जैसे जो है एच सी एल है, एच टू एस ओ फोर है, या एसिटिक एसिड ले लें, कोई भी हो सकता है। बेस जैसे मिसाल के तौर पर सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये तमाम जो सब्सटेंसेस हैं, सोल्यूशन किसका, साल्ट का, एसिड या बेसिस, ये सारे क्या होते हैं, इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं। इसके अलावा कहता था electricity can not pass through, electricity नहीं पास हो सकती थ्रू सॉलिड एन ए सी एल। अगर एन ए सी एल जो है सॉलिड फॉर्म में है, ठोस हालत में दिया गया है, उसमें से करंट पास नहीं होगा। बट अगर हम उसका एक्वस सोल्यूशन बना लें या वो किस स्टेट में आ जाए, मोल्टन स्टेट में, उसको इतना गर्म कर लें कि वो पिघल जाए, it does conduct electric current. तो इसमें से जो है इलेक्ट्रिक करंट क्या हो जाएगा जी, करंट, इलेक्ट्रिक करंट उसमें से कंडक्ट हो जाएगा, उसमें से करंट पास हो जाएगा। साबित ये हुआ कि सॉलिड फॉर्म में करंट पास नहीं होगा। इलेक्ट्रोलाइट के लिए ये कंडीशन है, या तो उनका एक्वस सोल्यूशन होना चाहिए या उसकी मोल्टन स्टेट यानी पिघली हुई हालत में वो कंपाउंड है, तो उसमें से करंट पास अगर होगा तो हम बोलेंगे दैट इज इलेक्ट्रोलाइट। नेक्स्ट हमारे पास डेफिनेशन जी नॉन इलेक्ट्रोलाइट, बिल्कुल उसके उलट, द सब्सटेंसेस, ऐसे substance which do not ionize in their aqueous solution and do not allow the current to pass through their solution are called non electrolyte. Actually ये जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं इनमें से करंट किस तरह पास होता है, बेसिकली ये पहले आयोनाइज होते हैं। जब आयोनाइज जो कंपाउंड, जो सब्सटेंस जितना आयोनाइज होगा वो उतना ज़्यादा करंट कैरी करेगा। तो जिसकी आयोनाइजेशन होगी उसी में से करंट पास होगा। जिसकी आयोनाइजेशन, अच्छा बेसिकली जो करंट है वो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है। जब आयंस बनते हैं तो इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, लूज भी होते हैं, गेन भी होते हैं, तब करंट का एक सिलसिला चलता है। अब कोई ऐसा हमारे पास सब्सटेंस आ जाए जो आयोनाइज ही ना हो, जो ना इलेक्ट्रॉन ले ना दे, इलेक्ट्रॉन का फ्लो ही ना हो, तो उसमें से करंट पास नहीं होगा। देखें जी नॉन इलेक्ट्रोलाइट में the substances which do not ionize, जो आयोनाइज होते ही नहीं, यानी अपने आयंस में स्प्लिट अप नहीं होते, किस हालत में, चाहे इन देयर एक्वस सोल्यूशन में हो चाहे वो मोल्टन स्टेट में हो, एंड डू नॉट अलाउ, और वो इजाजत नहीं देते, नहीं पास होने देते, किसको, करंट को, to pass through their solution, उनके सोल्यूशन में से, यानी जब उनके आयंस ही नहीं बनेंगे तो उसमें से करंट भी पास नहीं होगा, आर कॉल्ड नॉन इलेक्ट्रोलाइट्स। मैं अपनी बात को दोबारा रिपीट कर देता हूँ। बेसिकली जब कोई सब्सटेंस आयोनाइज होता है, आयोनाइज का मतलब आयन बनने का अमल। आयन कैसे बनते हैं, अगर कोई एटम इलेक्ट्रॉन लूज कर दे तो भी आयन बन जाता है, या इलेक्ट्रॉन गेन कर ले तो भी आयन बन जाता है। अब ये जो इलेक्ट्रॉन की मूवमेंट है, इलेक्ट्रॉन का एक जो है एटम से दूसरे एटम की तरफ जो जाना है, this is called flow of electron, this is actually current. ये होता है करंट, जिसको हम कहते हैं करंट पास होता है। अब वो सब्सटेंस जो आयोनाइज हो जाएं, इसका मतलब आयन बने, आयन का मतलब है कि वहाँ इलेक्ट्रॉन का तबादला हुआ है, इलेक्ट्रॉन गए भी हैं आए भी हैं, वहाँ इलेक्ट्रिसिटी पास होगी, वो वाला जो सब्सटेंस है उनको हम बोलेंगे इलेक्ट्रोलाइट्स। और वो सब्सटेंस जो आयोनाइज ही ना हो, आयोनाइज ना होने का मतलब कोई फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं हुआ, इलेक्ट्रॉन मूव ही नहीं हुआ, ना गेन हुआ ना लूज हुआ। जब गेन और लूज नहीं होगा इसका मतलब इलेक्ट्रॉन का वहाँ कॉन्सेप्ट है ही नहीं, तो इसका मतलब वहाँ फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन भी नहीं होगा। क्यों? Because what is current? Flow of electron. तो यहाँ इलेक्ट्रॉन जो है ना प्रोड्यूस ही नहीं हुए, तो लिहाजा ये नॉन इलेक्ट्रोलाइट कहलाएंगे। मिसाल के तौर पर जैसे शुगर का सोल्यूशन होता है, चीनी वाला शरबत, या बेंजीन सोल्यूशन होता है, इसमें कोई आयोनाइजेशन नहीं होती इनकी। जब आयोनाइजेशन नहीं होगी तो इलेक्ट्रिक करंट का भी फ्लो नहीं होगा। इनकी अगर हम एग्जांपल लें, सपोज अगर हम कहते हैं कि यहाँ हमारे पास बीकर के अंदर हमने शुगर का सोल्यूशन ले लेते हैं, किसका ले लेते हैं जी? शुगर का, यानी चीनी का। तो जब इसमें से हम ये तारें इस तरह जोड़ेंगे बैटरी के साथ, जो है एक नेगेटिव तार डायरेक्ट लगा दी, दूसरी जो उसका पॉजिटिव जो उसका सिरा है उसको यहाँ से ला के उस सोल्यूशन के अंदर डुबो दें, उसका दूसरा सिरा फिर यूं जाके उसके साथ लगाएं तो ये बल्ब रोशन नहीं होगा। इसका मतलब है ये क्या है? नॉन इलेक्ट्रोलाइट। जी पहले हमने पढ़ा कि इलेक्ट्रोलाइट क्या है, फिर नॉन इलेक्ट्रोलाइट। अब इलेक्ट्रोलाइट्स की कुछ टाइप्स भी हैं, यानी क्लासिफिकेशन ऑफ इलेक्ट्रोलाइट्स, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। इस साल चूंकि स्मार्ट सिलेबस की वजह से मेजर जो सिलेबस का पार्ट है इस चैप्टर से स्किप कर दिया गया है, तो बहुत ज़्यादा चांस है कि एग्जामिनर ये वाला जो क्वेश्चन ये शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जा सकते हैं, define electrolyte, define non electrolyte, define strong electrolyte, define weak electrolyte, और लॉन्ग में भी पूछ सकता है एग्जामिनर कि define electrolytes, describe its different types या क्लासीफाई इट्स टाइप्स। तो इसकी क्लासिफिकेशन पे लिखें तो उसमें आपको इलेक्ट्रोलाइट्स, नॉन इलेक्ट्रोलाइट और उसकी इस तरह जो है टाइप्स भी लिखी नहीं पड़ सकती हैं। इसके अलावा यूं भी सवाल आ सकता है, write a difference between electrolyte and strong electrolyte and weak electrolyte, तो उसको आप इस तरह टेबुलर फॉर्म में लिखेंगे। आते हैं जी classification of electrolytes. Electro electrolytes are classified, electrolytes को तकसीम किया जा सकता है इनटू टू ग्रुप्स, दो ग्रुप बनाए जा सकते हैं। किस बुनियाद पर? Depending upon their extent of ionization, उनकी आयोनाइजेशन की बुनियाद पर उनको दो ग्रुप्स में डिवाइड किया गया। Number one is the strong electrolyte, other is the weak electrolyte. Strong electrolyte क्या होगा जी? The electrolyte which ionize almost completely, वो वाले इलेक्ट्रोलाइट्स आयोनाइज तो होना ही होना है, क्योंकि हमने पढ़ा था कि इलेक्ट्रोलाइट की होने की निशानी यही है कि पहले वो इलेक्ट्रोलाइट जो आयोनाइज होगा, आयोनाइज होगा तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो होगा, इलेक्ट्रॉन का फ्लो होगा तो वो करंट कहलाएगा।
वो electrolyte which ionize almost completely, जो तकरीबन मुकम्मल तौर पर आयोनाइज हो जाते हैं, किस फॉर्म में? In their aqueous solution, aqueous solution में भी या मोल्टन फॉर्म में भी, एंड प्रोड्यूस और पैदा करते हैं मोर आइंस, बहुत ज्यादा आइंस पैदा करते हैं, आर कॉल्ड स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स। ऐसे इलेक्ट्रोलाइट्स को हम क्या कहेंगे जी? स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स। दोबारा देखें जी, वो वाले इलेक्ट्रोलाइट्स जो मुकम्मल तौर पर आयोनाइज हो जाएं और मैक्सिमम आइंस प्रोड्यूस करें, तो हम कहते हैं ऐसे इलेक्ट्रोलाइट्स को स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स। एग्जाम्पल क्या है जी? For example aqueous solution of sodium chloride, sodium hydroxide and sulphuric acid. किस तरह आयोनाइज होते हैं? फॉर एग्जाम्पल हमारे पास ये एन ए ओ एच है, आपकी बुक में भी एग्जाम्पल दी गई है। इसको जब इसका एक्वस सोल्यूशन यानी यहाँ ऊपर इसके वाटर लिख देंगे, इसका मतलब है कि एक्वस सोल्यूशन हम ले रहे हैं, यहाँ भी आप इसको एक्वस लिख सकते हैं। तो ये अगर अपने आइंस में स्प्लिट अप हो जाए, यानी सोडियम अलहदा हो जाए और हाइड्रोक्साइड आइन अलहदा हो जाए, तो इसका मतलब है कि ये कंप्लीटली आयोनाइज हो गया, तो ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट कहलाएगा। यहाँ भी आप इसको एक्वस शो कर सकते हैं इसकी फिजिकल स्टेट को। इसी तरह अगर सोडियम क्लोराइड है तो आप इसको भी यूँ शो कर सकते हैं कि जी ये सोडियम क्लोराइड है, इधर अगर हम वाटर शो करें तो ये सोडियम आइन अलहदा और क्लोराइड आइन अलहदा। इसी तरह अगर आप एच टू एस ओ फोर को भी शो करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं जी, ये हाइड्रोजन आइन अलहदा और ये सल्फेट आइन अलहदा, इसकी वैलेंसी माइनस टू होती है, इसकी प्लस वन, यहाँ दो हाइड्रोजन तो उसको बैलेंस करने के लिए यहाँ से टू भी लगा सकते हैं। तो इस तरह ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स की जो एग्जांपल्स उनको हमने डिस्कस किया कि सोडियम इस तरह कंप्लीट आयोनाइज हो गया, सोडियम क्लोराइड जो है इस तरह आयोनाइज हो गया और सल्फ्यूरिक एसिड इस तरह आयोनाइज हो गया। ये अपने आइंस में मैक्सिमम जो है डिस्ट्रीब्यूट हो गए, लिहाजा ये क्या कहलाएंगे? Strong electrolyte. As a result, नतीजे के तौर पर हमें ये पता चला कि जो strong electrolytes is a good conductors of electricity, कि ये इलेक्ट्रिसिटी के बहुत अच्छे कंडक्टर होते हैं, इनमें से बहुत अच्छा करंट पास हो जाता है because maximum ions are produces. When maximum ions are produces it means कि maximum flow of electron is possible there, कि gain and loss of electron हो रहा होगा, इसलिए ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट कहलाते हैं और ये हमारे गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कहलाएंगे। अब आते हैं जी वीक इलेक्ट्रोलाइट की तरफ। द इलेक्ट्रोलाइट्स विच आयोनाइज, आयोनाइज तो ये भी होंगे टू अ स्मॉल एक्सटेंट, बहुत थोड़े, बहुत थोड़ा से जो है आयोनाइज होते हैं, सारा मुकम्मल तौर पर नहीं होते। व्हेन डिसॉल्व्ड इन वाटर, जब पानी में डाले जाएं, and could not produce more ions, maximum ions पैदा नहीं कर सकते, बहुत थोड़े से, आर कॉल्ड वीक इलेक्ट्रोलाइट्स। ऐसे इलेक्ट्रोलाइट्स को हम क्या बोलेंगे कि ये वीक इलेक्ट्रोलाइट, यानी वो वाले इलेक्ट्रोलाइट्स जो आयोनाइज भी बहुत कम होते हैं और बहुत कम मिकदार में आयंस प्रोड्यूस करते हैं। जब आयोनाइज कम होंगे इसका मतलब है उसके आयंस भी कम प्रोड्यूस हुए हैं। जब आयोनाइज कम आयन प्रोड्यूस हुए इसका मतलब बहुत लो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ है टुवर्ड्स to making the cation और एनाइन। तो हम कह सकते हैं जी ऐसे जो इलेक्ट्रोलाइट्स है वो क्या होंगे जी, वीक इलेक्ट्रोलाइट होंगे। Weak electrolytes do not ionize completely, ये जो है मुकम्मल तौर पर आयोनाइज नहीं होते, पार्शली होते हैं। For example acetic acid, acetic acid का फार्मूला क्या है जी, C H three C double O H. ये वही है जिसको हम घरों में भी इस्तेमाल करते हैं, वेनिगर, सिरका जिसे कहते हैं। या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है व्हेन डिसॉल्व्ड इन वाटर, जब इनको पानी में डिसॉल्व किया जाए, ionise to a small extent, इनकी थोड़ी सी मिकदार जो है वो आयोनाइज होती है। किस तरह जी देखते हैं जी, ये हमारे पास एसिटिक एसिड है जी, C H three C double O H, इसको जब वाटर में डाला जाता है यानी इसका एक्वा सोल्यूशन, इसको जब आयोनाइज किया जाता है तो ये C H three C double O acetate ion, इसे क्या पढ़ेंगे, acetate ion, C H three C double O. इसका जो एक एच है इस वाटर के साथ मिलकर एच थ्री ओ बना देगा, जिसको हम हाइड्रोनियम आयन कहते हैं, उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। क्या बोलेंगे, hydronium ion, H three O positive charge, और ये C H three C double O इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज, इसको बोलेंगे एसीटेट आयन। अब नतीजे के तौर पर यह पता चला एज अ रिजल्ट जो वीक इलेक्ट्रोलाइट होते हैं, जैसे जिसको हमने पढ़ रहे हैं, is a poor conductor of electricity. जब वो आयोनाइज ही बहुत कम होगा तो इसका मतलब है बहुत कम फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा। जब फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन कम होगा इसका मतलब है वो इलेक्ट्रिसिटी को पूरी तरह अच्छी तरह पास ऑन नहीं करेंगे, बल्कि थोड़ा थोड़ा पास करेंगे। So we can say that weak electrolytes are the poor conductor of electricity, whereas जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट्स है they are the good conductor of electricity. Thank you, जज़ाकल्लाह।